Good morning friends, आप तमाम दोस्तों का आपके अपने YouTube channel सक्सेस platform 2591 पे स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम platform के VOL2 के सेट नंबर दो के अंतर्गत आपकी जीके और जीएस के प्रश्न को यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल के माध्यम से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और अपने फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर करने का प्रयास करेंगे। वैसे अगर bihar ssc की तैयारी की बात की जाए तो आपको इस चैनल के माध्यम से आरबीडी के सेट नंबर 20 तक को कंप्लीट किया गया है, वीडियो अपलोड कर दिया जा चुका है। और अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट में आप उसे देख पाएंगे। इसके अलावा आपके आरबीडी के स्पेशली सेट नंबर एक से लेके सेट नंबर आठ तक के रीजनिंग का आपको वीडियो मिल जाएगा, उसका अलग आपका सेपरेट प्लेलिस्ट बना दिया गया है, तो आप इसे ज़रूर देखें। अगर जिन अभ्यर्थियों को रीजनिंग में ज़रा सा भी परेशानी होती है, आप इस वीडियो को जो अपलोड किया गया है अगर आप कंप्लीट देखेंगे तो वहाँ से आपका रीजनिंग का परेशानी सॉल्व हो जाएगा। तो इस चैनल के माध्यम से मैं एक बार फिर आपसे अनुरोध करूंगा कि अगर पहली बार जुड़े हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और जो भी वीडियो आपको अपलोड किया जाएगा उसे अंत तक ज़रूर देखेंगे। अभी इस वीडियो के माध्यम से आपको platform के VOL2 के सेट नंबर दो को जितने भी दो के अंतर्गत जितने भी जीके और जीएस के प्रश्न हैं उसे यहाँ पे सॉल्व किया जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ अंठावन में झांसी की किले की घेराबंदी की थी? देखिए, झांसी के किले की घेराबंदी जो है वह कैप्टन हीरोज के द्वारा किया गया था। उसने ही झांसी की रानी को कहा था कि वह जो है अकेली मर्द है, कैप्टन हीरोज के द्वारा कहा गया था। जब झांसी की रानी को गोली लगी थी तो अंग्रेज जो है उनके मृत शरीर के पास भी जाने से कतरा रहे थे, डर रहे थे, इतना खौफ था लक्ष्मीबाई की, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का। इनकी मृत्यु अठारह सौ अंठावन में ग्वालियर में हुई थी। ग्वालियर में अठारह सौ अंठावन में झांसी की रानी की मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दो। दूसरा नंबर प्रश्न कह रहा है कि हाल ही में किसने 2023 यूएनएचसीआर नानसेन शरणार्थी पुरस्कार जीता है? इस पुरस्कार की बात की जाए तो यह पुरस्कार अब्दुल्लाही मायर को प्रदान किया गया है। यह जो पुरस्कार है यूएचएनसीआर नानसेन शरणार्थी पुरस्कार, वह अब्दुल्ला मायर को उनके विशेष कार्य जो कि बच्चों को बच्चों की शिक्षा के अधिकार के लिए उनके द्वारा केन्या का भीड़ भाड़ वाला इलाका था, वहाँ पे एक लाख से अधिक किताबें उनके द्वारा वितरित की गई थी और शिक्षा का क्या किया गया था, उनके तरफ से वकालत किया गया था और इसी के लिए उन्हें यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। प्रश्न संख्या तीन, तीसरे नंबर प्रश्न में कह रहा है कि हाल ही में विधानसभा चुनाव, कह रहा है कि हाल ही में विधानसभा चुनाव में नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री का सुमेलित क्रम कौन सा है? अब देखिए, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है राजस्थान के मुख्यमंत्री अनुमूला रेवंत रेड्डी, तो यह आपका गलत हो जाएगा। वर्तमान के हिसाब से चले तो यह हो जाएंगे भजन लाल शर्मा। भजन लाल शर्मा जो हो जाएंगे वह आपके राजस्थान के मुख्यमंत्री हो जाएंगे। उसके बाद आता है मध्य प्रदेश का ऑप्शन नंबर बी। चूँकि यह गलत है लेकिन हमें क्या करना है, इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना है। सेट बनाने का मतलब है कि जो भी कंसेप्ट है उसको क्लियर करना है और जो नया अपडेट आया है उससे रूबरू होना होता है। तो यह आपका मध्य प्रदेश की बात करें तो यह मोहन यादव बने हैं। तो यहाँ पे क्या है, विष्णुदेव साय, यह गलत है। मोहन यादव, मोहन यादव क्या हो जाएगा, सीएम होंगे, मुख्यमंत्री कहाँ के, मध्य प्रदेश के एमपी के। अब अगला है ऑप्शन में सी नंबर में कह रहा है कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जो क्या दिया हुआ है, मोहन यादव, ऐसा दिया हुआ है। तो यहाँ पे अब विष्णु देव साय छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री, तो यह आपका गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय, विष्णुदेव साय। तो हमारा यहाँ ए बी सी तीन ऑप्शन गलत था। और यहाँ ऑप्शन नंबर डी में कह रहा है कि मिजोरम श्रीलाल दुहोमा मिजोरम के मुख्यमंत्री, तो यह क्या है आपका, बिल्कुल सही है। एकमात्र आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, बाद बाकी तीनों का राजस्थान के मुख्यमंत्री बने हैं मोहन भजन लाल शर्मा, और इसके अलावा मध्य प्रदेश के बने हैं मोहन यादव। उसके अलावा छत्तीसगढ़ की बात करें तो विष्णु देव साय छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बने हैं। चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या चार, बर्मा ब्रिटिश भारत से कब अलग हुआ था? प्रश्न में है कि बर्मा ब्रिटिश भारत से कब अलग हुआ, तो यह आपको 1935 में अलग हुआ था। भारत शासन एक्ट 1935 के माध्यम से बर्मा और अदन को, बर्मा और अदन को भारत से अलग कर दिया गया था। ठीक है, 1824 से 26 ईस्वी के बीच जो प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था, युद्ध के बाद यांडू की संधि हुई थी। बर्मा ब्रिटिश भारत से 1935 में तो अलग हुआ ही था, और बर्मा और अंग्रेज के बीच तीन युद्ध हुआ था। ठीक है, और इससे लॉर्ड डफरिन के काल में यह युद्ध हुआ था और इससे बर्मा को यहाँ पे मिला लिया गया था। चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या पाँच। पाँचवें नंबर प्रश्न में कह रहा है कि भारत के साथ सबसे कम स्थलीय सीमा बांटता है। सबसे कम स्थलीय सीमा म्यांमार के साथ लगता है, और लंबी की अगर बात की जाए और सबसे ज़्यादा, अगर सबसे ज़्यादा हम बात करेंगे वैसे तो इस ऑप्शन के अनुसार म्यांमार हो जाएगा, लेकिन अगर हम सबसे कम कहेंगे तो वह अफगानिस्तान से लगता है 106 किलोमीटर, लेकिन यहाँ ऑप्शन में आपका म्यांमार है। बांग्लादेश की अगर बात करें तो बांग्लादेश से चार हज़ार छियानवे किलोमीटर तक का रेंज है जो इस सीमा से जुड़ा हुआ है। उसके अलावा आपका चीन का आता है तो चीन से चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर है ना, इतना आपका जो है सीमा जुड़ा हुआ है। इसके अलावा पाकिस्तान की बात करें तो यहाँ से तैंतीस सौ तीस किलोमीटर तक का सीमा पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे सबसे कम ऑप्शन में म्यांमार आएगा, म्यांमार के साथ सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की सीमा लगती है भारत की सीमा। लेकिन अगर सबसे कम आपसे पूछा जाए तो अफगानिस्तान का सीमा भारत से लगता है, जो कि क्या है, पीओके से जुड़ा हुआ है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के साथ जुड़ा हुआ है, 106 किलोमीटर का रेंज। चलिए प्रश्न संख्या एक सौ, सॉरी प्रश्न संख्या छः, छठे नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया के बीच सीमा रेखा को क्या कहते हैं। इस सीमा रेखा को अड़तीसवीं समानांतर रेखा के नाम से जानते हैं। पहले नंबर ऑप्शन में है रेड क्लिफ रेखा। यह रेड क्लिफ रेखा है भारत और पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा पड़ता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यह ऑप्शन नंबर बी में है उनचासवीं समानांतर रेखा। यह आपका यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और कनाडा के बीच पड़ती है, लगती है, ऐसा कह सकते हैं। यह है उनचासवीं समानांतर रेखा। इसके अलावा ऑप्शन नंबर सी में आपका अड़तीस जो है वह अड़तीसवीं समानांतर उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच सीमा, ठीक है, उस सीमा रेखा को कहा जाता है अड़तीसवीं समानांतर रेखा। अब हमारा क्या आ गया, सत्रहवीं सेवनटीन्थ समानांतर रेखा। सत्रहवीं समानांतर रेखा जो है वह उत्तर वियतनाम, उत्तर वियतनाम और दक्षिण वियतनाम और दक्षिण वियतनाम के बीच लगती है सत्रहवीं समानांतर रेखा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे एनडीबी कहते हैं उसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय शंघाई में पड़ता है और शंघाई कहाँ पे है? चीन में है। चीन की राजधानी बीजिंग है। एनडीबी की स्थापना की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना 15 जुलाई 2014 को की गई थी और के बी कामत एनडीबी के प्रथम अध्यक्ष बने थे। इस बैंक की स्थापना ब्रिक्स देशों के द्वारा किया गया था, जिसका प्रारंभिक पूंजी स्टार्टिंग कैपिटल की बात करें, स्टार्टिंग कैपिटल स्टार्टिंग कैपिटल की बात करें तो 100 अरब डॉलर से इसकी स्टार्ट हुई थी, शुरुआत हुई थी। वर्तमान में एनडीबी के जो अध्यक्ष हैं वह डिल्मा रूसेफ हैं। डिल्मा रूसेफ वर्तमान में एनडीबी के अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या आठ, कह रहा है कि पहला जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? इसका पहला आयोजन आपको भुवनेश्वर में किया गया था। भुवनेश्वर की अगर बात करें तो उड़ीसा राज्य की यह राजधानी पड़ती है। और हैदराबाद में अगर हम साथियों बात करें तो हैदराबाद में वोनालू त्यौहार मनाया जाता है। अगला अगर बात करें, हैदराबाद में आपका वोनालू पड़ता है। एक बार इसे रिपीट करते चलेंगे बार बार तो याद हो जाएगा। इसके अलावा लद्दाख की बात करें तो लद्दाख में आपका हेमिस महोत्सव मनाया जाता है। हेमिस हेमिस महोत्सव लद्दाख में मनाया जाता है। और ऑप्शन जो डी में दिया हुआ है तो वहाँ पे पुस्तकालय महोत्सव का आयोजन किया गया था। पुस्तकालय महोत्सव पुस्तकालय महोत्सव का आयोजन अगस्त 2023 में, अगस्त 2023 में दिल्ली में किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ। नौवें नंबर प्रश्न में कह रहा है कि कालिदास सम्मान पुरस्कार प्रारंभ किया गया था, तो इसे शुरुआत किया गया था मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। कालिदास सम्मान पुरस्कार की सम्मानित राशि जो है वह पाँच लाख रुपए है। कालिदास को भारत में संस्कृत के सबसे बड़े कवि के रूप में जाना जाता है। कालिदास के तो कालिदास ने कई सारी रचनाएं लिखी हैं, कई सारी, जैसे कि उनके द्वारा लिखा गया है अभिज्ञान शाकुंतलम, जो कि क्या है, एक बहुत ही शानदार नाटक है। कालिदास की महान कृति है, इसे महान कृतियों में काउंट किया जाता है। कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्न में शामिल थे। वे चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्न में से एक थे, यानी कि नौ जो है उसके नवरत्न थे, उसमें से एक आपके कालिदास थे। तो ऐसा आप कह सकते हैं कि चंद्रगुप्त द्वितीय के समकालीन थे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस। दसवें नंबर प्रश्न में कह रहा है कि राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन के कार्यान्वयन के साथ वर्ष 2030 तक भारत की हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता कम से कम डैश प्रति वर्ष तक पहुंचने की संभावना है। देखिए, जो राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन है उसके लिए जो उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है, उत्पादन क्षमता, वह पाँच मीट्रिक टन ऐसा है। तो पाँच M M T option number A हमारा इसका आंसर हो जाएगा। भविष्य का जो ईंधन ग्रीन हाइड्रोजन है वह 2050 तक दुनिया की ऊर्जा जरूरतों का 25% तक आपूर्ति कर सकता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह।
मालगुडी डेज के रचनाकार कौन है? तो इसे आर के नारायण के द्वारा लिखा गया है। आर के नारायण इनके अन्य, इनके द्वारा एक बहुत सारे, कई सारे लिखा गया है, जैसे कि आपका Dost, the dark room, the guide, ये सब भी इनके द्वारा लिखा गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बारह, फीजी देश की राजधानी कौन सी है? फीजी की राजधानी सुवा है। इसके अलावा ऑप्शन नंबर बी में आपका दिया हुआ है पोर्ट लुइस, तो यह किसकी राजधानी पड़ती है? मॉरिशस की। मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस है। इसके अलावा अगर हम बात करें किंगस्टन की, तो यह जो है सेंट विसेंट जो है सेंट विसेंट की राजधानी पड़ता है। सेंट विंसेंट की राजधानी किंगस्टन है। इसके अलावा यहाँ पे है परामारिबो, परमारिबो, यह किसकी राजधानी पड़ती है? तो यह सूरीनाम की राजधानी है। यह आपका सूरीनाम की राजधानी पड़ती है। अगर हम बात करें फीजी की, तो फीजी की राजधानी सुवा हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए हमारा इसका सही सही आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या तेरह, दिनार किस देश की मुद्रा है? तो दिनार करेंसी है, यह इराक की है। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। इसके अलावा चीन की बात करें तो चीन की, वैसे तो चीन के द्वारा जो है यूरो भी चलाया जाता है, लेकिन इसकी आधिकारिक मुद्रा क्या है? युआन है। युआन रेनमिनबी भी चीन में चलाया जाता है। इसके अलावा ईरान की बात करें तो ईरान की मुद्रा है रियाल, ईरान की मुद्रा रियाल है। इसके अलावा इंडोनेशिया में रुपया चलता है, ऐसे वाला रुपया नहीं रुपया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, साइना नेहवाल किस खेल से जुड़ी हुई है? साइना नेहवाल का संबंध जो है वह बैडमिंटन से है। ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। साइना नेहवाल विश्व बैडमिंटन में प्रथम स्थान लाने वाली प्रथम भारतीय बनी थी। वह प्रथम भारतीय बनी थी जिन्होंने विश्व बैडमिंटन में प्रथम स्थान हासिल किया था। बैडमिंटन के चाइना सुपर सीरीज 2014 का खिताब महिला वर्ग में साइना नेहवाल के द्वारा जीता गया था। प्रश्न संख्या पंद्रह, पंद्रह नंबर प्रश्न में कह रहा है कि दिल्ली के राजपथ का नया नाम क्या हो गया है? इसका नाम बदल करके कर्तव्य पथ कर दिया गया है। और किंग्स वे हैं उसका नाम बदलकर 1955 में राजपथ किया गया था। 1955 में राजपथ नाम किया गया था, राजपथ, राजपथ किया गया था। उससे पहले इसका नाम हुआ करता था किंग्स वे, किंग्स वे है ना, किंग्स का रास्ता ऐसा कह सकते हैं। और इस राजपथ का नया नाम बदल के कर्तव्य पथ कर दिया गया है 2022 में, ठीक है। प्रश्न संख्या सत्रह, सॉरी सोलह, सोलह नंबर से आपका मैथ का प्रश्न है, तो हम लोग इस वीडियो में सिर्फ जीके और जीएस को करेंगे, सेपरेट वीडियो बनेगा उसमें सिर्फ रीजनिंग का करेंगे और एक और अलग वीडियो बनाएंगे जिसमें सिर्फ मैथ के करेंगे, ताकि जिनको मैथ में प्रॉब्लम है वो मैथ का वीडियो देखे, रीजनिंग का प्रॉब्लम है वो रीजनिंग का कंटेंट देखे, और जिन्हें जीके जीएस की प्रॉब्लम है वह जीके जीएस का प्रश्न देखे। इसलिए हम लोगों ने सारे वीडियो को यानी कि सारे सेगमेंट को एक साथ मिक्स नहीं किया है, सेपरेट उसका वीडियो बना रहे हैं। तो अगले हम बढ़ेंगे जीके जीएस के प्रश्न में, जहाँ से स्टार्ट होगा वहाँ से उसे हम शुरू करेंगे फिर से। प्रश्न संख्या थर्टी वन कह रहा है कि बीसवें एशियाई खेल 2026 में कहाँ आयोजित होने वाले हैं, यानी कि जो बीसवां एशियाई खेल 2026 होगा उसकी वह कहाँ पर आयोजित किया जाएगा। तो यह इसका आयोजन जापान में किया जाएगा। 2026 की बात कह रहा है तो यह जापान में किया जाएगा। पहली बार एशियाई खेल का आयोजन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था और यह हुआ था आपका नई दिल्ली में। पहली बार एशियाई खेल का आयोजन भारत के संदर्भ में अगर बात किया जाए तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था और यह आपका नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। 2030 में उन्नीसवें खेल का एशियाई खेल का आयोजन चीन के झांगझोउ में हुआ था। हांगझोउ नाम है उसका, हांगझोउ, यहाँ पे हुआ था 2023 के एशियाई खेलों का आयोजन। अभी आपका 2026 में जो होगा वह आपका जापान में आयोजित किया जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 32, कह रहा है कि मार्स रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय बन गए हैं। मार्स रोवर को संचालित करने वाली पहली भारतीय पहली भारतीय यहाँ पे कौन बनी है? तो यह बनी है आपकी अक्षता कृष्णमूर्ति, जिनके द्वारा मार्स रोवर को संचालित किया गया है और ऐसा करने वाली वह पहली भारतीय बन गई है। भारतीय मूल की प्रोफेसर डॉक्टर जायिता गुप्ता को जलवायु परिवर्तन रोकथाम के क्षेत्र में उनके काम के लिए नीदरलैंड में विज्ञान के सर्वोच्च पुरस्कार एस्पिनोजा के सम्मान से सम्मानित किया गया था। किसे यह मिला था? जॉइजा गुप्ता को। इनको नीदरलैंड में सम्मानित किया गया था। नीदरलैंड में इन्हें सर्वोच्च पुरस्कार है वहाँ का एस्पिनोजा, एस्पिनोजा से सम्मानित किया गया था। प्रश्न संख्या 33, भारत के चौरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो यह बन गए हैं अनमोल रमेश बाबू। भारत के चौरासीवें ग्रैंड मास्टर अमो-, अनमोल रमेश बाबू बने हैं। और बेरासीवें ग्रैंड मास्टर की बात करें तो वुपल्ला प्रणीत है, वे बेरासीवें ग्रैंड मास्टर हैं। इसके अलावा आदित्य एस सामंत जो है वह आपके तिरासीवें, तिरासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर है। और सायंत दास की अगर बात करें तो यह क्या है, इक्यासीवें ग्रैंड मास्टर है।
फिलहाल आपसे प्रश्न में पूछ रहा था, प्रश्न में आपसे पूछा गया था कि चौरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं, तो यह बने हैं अनमोल रमेश बाबू। प्रश्न संख्या थर्टी फोर कह रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप का सातवां सबसे पुराना विश्वविद्यालय पटना विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ था? इसकी स्थापना जो है वह आपको 1917 में की गई थी, जो कि क्या है, भारतीय उपमहाद्वीप का सातवां सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। इलाहाबाद अगर विश्वविद्यालय की स्थापना की बात करें तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ सतासी में हुई थी और लखनऊ विश्वविद्यालय की स्थापना 1920 में किया गया था। प्रश्न संख्या 35, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रत्येक साल जून के 21 तारीख को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भारत सरकार के प्रयास पर यूनाइटेड नेशन के द्वारा 2015 से मनाना शुरू किया गया था, प्रारंभ किया गया था। प्रश्न संख्या 36, 36 नंबर प्रश्न कह रहा है कि जालियांवाला बाग कहाँ पे स्थित है? तो यह आपका अमृतसर में पड़ता है। जालियांवाला हत्याकांड जो है 13 अप्रैल 1919 को हुई थी, जब रॉलेट एक्ट के विरोध में इसी बाग में बहुत सारे हजारों की तादाद में भीड़ यहाँ पे इकट्ठे हुए थे, क्योंकि स्थानीय यहाँ के नेता थे डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू, इनकी क्या हुई थी, गिरफ्तारी हुई थी। और इस काला कानून यानी कि रॉलेट एक्ट के विरोध में यहाँ पे जनसभा आयोजित की गई थी। इसी जनसभा में जनरल ओडायर के द्वारा इकट्ठी हुई भीड़ पर नृशंस गोली चलवा दी गई थी, यानी कि अंधाधुंध गोली फायरिंग करवा गई, करवा दी गई थी। और इस फायरिंग में हजारों की तादाद में लोग मारे गए थे और इसे ही इतिहास में दर्ज कर दिया गया और जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जाना गया था। प्रश्न संख्या 37, कुचिपुड़ी किस प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है? तो यह आपका आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा भरतनाट्यम की अगर बात करें तो यह तमिलनाडु का नृत्य है। भरतनाट्यम, भरतनाट्यम, भरतनाट्यम तमिलनाडु का लोक नृत्य है। ओडिसी ओडिशा का शास्त्रीय नृत्य है। मणिपुरी मणि का, मणिपुर का राष्ट्रीय नृत्य है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 38, कह रहा है कि जलीकट्टू सांडों की लड़ाई किस राज्य से संबंधित है? तो यह आपका पड़ता है तमिलनाडु में। हालांकि इस पर कुछ समय के लिए बैन लगा दिया गया था, कहा गया था कि भाई ये पशुओं के लिए हिंसा का काम है, ठीक है, और यह तमिलनाडु में होता था। इस, इसके पर उच्चतम न्यायालय के द्वारा रोक लगा दिया गया था।
प्रश्न संख्या थर्टी नाइन, मानचित्र में समुद्र की समान गहराइयों को जोड़ने वाली रेखाओं को क्या कहते हैं? तो इसे आइसोबाथ के नाम से जाना जाता है। ठीक है, मानचित्र के माध्यम से समुद्र की जो समान गहराइयाँ होती है, डीप होती है, उनको जोड़ने वाली जो रेखा होती है उसे आइसोबाथ कहते हैं। प्रश्न संख्या थर्टी, सॉरी थर्टी नाइन तो हो गया, फोर्टी नंबर प्रश्न, यह एक ठंडी और शुष्क वायु है। कौन सी ठंडी और शुष्क वायु है? तो बोरा। बोरा एक ठंडी वायु होती है और साथ ही साथ शुष्क वायु होती है। एड्रियाटिक तट पर बोरा ठंडी हवा चलती है। प्रश्न संख्या 41, उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकालीन संक्रांति डैश के महीने में होती है। तो यह आपका जून के महीने में होती है। उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकालीन संक्रांति पड़ती है जून के महीने में। 21 जून को कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर लंबवत चमकता है, जिसे कर्क संक्रांति अथवा ग्रीष्म संक्रांति के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या बयालीस, दिल्ली सल्तनत काल में तबकात ए नासरी की रचना किसने की थी? इसकी रचना जो है मिन्हाज उल सिराज के द्वारा किया गया था। तबकात ए नासरी की रचना की गई थी। मिन्हाज उल सिराज तबकात ए नासरी की रचना फारसी भाषा में की गई थी, फारसी भाषा में की गई थी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तैतालीस, अंग्रेजों ने बहादुर शाह द्वितीय को देश से निकालकर कहाँ भेज दिया था? उसे निकाल करके रंगून भेजा गया था, श्रीलंका भेजा गया था, काबुल भेजा गया था या नेपाल भेजा गया था? तो इसे साथियों बहादुर शाह को अंग्रेजों ने देश से निकालकर रंगून भेज दिया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। रंगून जो है वह बर्मा देश की राजधानी हुआ करता था, बर्मा का राजधानी हुआ करता था यह रंगून। अब वर्तमान की अगर बात करें तो वर्तमान में बर्मा का नया नाम म्यांमार हो गया है। प्रश्न संख्या 44, भारतीय अधिकारी आधिकारिक गोपनीयता अधिनियम कब पारित किया गया था जिसने प्रेस की स्वतंत्रता को प्रतिबंधित कर दिया था? तो यह प्रतिबंधित किया गया था, देखिए पहला है प्रतिबंधित अलग है, कह रहा है कि भारतीय आधिकारिक गोपनीयता अधिनियम कब पारित किया गया था। इस अधिनियम के द्वारा प्रेस की स्वतंत्रता को प्रतिबंधित कर दिया गया था, तो इसे पारित किया गया था 1904 में, ऑप्शन नंबर बी में। वहाँ का वायसराय लॉर्ड कर्जन हुआ था, उसी के कार्यकाल के दौरान इस अधिनियम में संशोधन किया गया और इसे the Indian official secrets act 1904 के रूप में और अधिक कठोर बना दिया गया। प्रश्न संख्या 45, प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य मणि मेखले की रचना किसने की थी? तो इस मणि मेखले काव्य की रचना किया गया था सतनार के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से सही आंसर होगा।
अभी यहाँ पे फिर से आपका मैथ का प्रश्न है, तो मैथ के प्रश्न को हम लोग स्किप करेंगे, आगे बढ़ेंगे। 61 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि किसने कहा था कि भारत की एकमात्र आशा उसकी जनता से है, उच्च वर्ग शारीरिक एवं नैतिक रूप से मृत है। तो यह स्टेटमेंट दिया गया था स्वामी विवेकानंद के द्वारा। उन्होंने कहा था कि भारत की एकमात्र आशा, एकमात्र जो होप है वह उसके जनता से है। जो भी उच्च वर्ग के लोग हैं वह क्या है, शारीरिक रूप से क्या है, मृत है, अक्षम है, ऐसा कह सकते हैं। प्रश्न संख्या 62, सबसे अधिक प्याज उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र के द्वारा प्याज का उत्पादन किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 63, 63 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी भारत सबसे बड़ी कृत्रिम ताजे पानी की झील है? भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम पानी की झील आपका हो जाएगा शिवाजी सागर झील। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए विकल्प के आधार पर अगर हम बात करें वह दिया हुआ है शिवाजी सागर झील। वैसे भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद सागर झील है, जो कि आपका ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है। गोविंद सागर झील जो है वह क्या है, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम सागर झील है। चूँकि यह ऑप्शन में नहीं है तो हमारा शिवाजी सागर झील करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 64, प्रथम लोकसभा के स्पीकर कौन थे? प्रथम लोकसभा स्पीकर जीबी मावलंकर थे। जीबी मावलंकर प्रथम स्पीकर थे जिनके खिलाफ प्रस्ताव लाया गया था और पास नहीं हुआ था। भारत के दो स्पीकर जीबी मावलंकर एवं एमजी बालयोगी है, जिनका पद पर रहते हुए मृत्यु हुई थी। और सत्रहवीं लोकसभा की अगर बात की जाए तो उसके स्पीकर जो हैं वो ओम बिरला है। प्रश्न संख्या पैंसठ, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधानमंडल का ऊपरी सदन या विधान परिषद नहीं है? तो यह कहाँ पे नहीं है? Paschim Bengal. Option number C हमारा यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। देखिए भारतीय शासन एक्ट 1935 हुआ था, उसके अधीन पहली बार छह राज्य में विधान परिषद का गठन हुआ था। और भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर है, जिसके अधीन संसद को यह अधिकार दिया गया था कि विधान परिषद के गठन या उन्मूलन का वह क्या कर सकता है, उन्मूलन कर सकते हैं अथवा विधान परिषद का गठन कर सकते थे, और यह अधिकार उन्हें अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के द्वारा प्राप्त हुआ था। तो हमारा इसका आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर सी, पश्चिम बंगाल। प्रश्न संख्या 66, साथियों इसमें थोड़ा सा क्या हो रहा है कि पिक्चर क्लियर नहीं आ रहा है, तो फिर भी दिखाई दे रहा है, एडजस्ट कर सकते हैं। कह रहा है कि बिहार में लोकसभा की 40 सीटें हैं, राज्यसभा की कितने सीटें बिहार में हैं? देखिए लोकसभा की 40 सीटें हैं और इसके अलावा राज्यसभा की 16 सीटें हैं।
ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से सही हो जाएगा। इसके अलावा विधानसभा की अगर बात की जाए तो विधानसभा की 243 सीटें हैं, विधानसभा की 243 सीटें हैं। और विधान परिषद की अगर बात करें तो विधान परिषद की 75 सीटें हैं, 75 सीटें हैं, यानी कि 75 सदस्य बिहार के परिप्रेक्ष्य में यह आंसर था। और सबसे अधिक विधानसभा में सदस्यों की संख्या उत्तर प्रदेश से आती है 403, और लोकसभा की भी सबसे ज़्यादा सीट उत्तर प्रदेश से ही आती है जो कि आपका 80 सीट है। प्रश्न संख्या 67, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव पद्धति का स्रोत किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसे आयरलैंड के संविधान से ग्रहण ग्रहण किया गया है। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव की पद्धति अथवा मेथड, इसकी प्रक्रिया आयरलैंड के संविधान से ग्रहण किया गया है। नीति निर्देशक तत्व की अगर बात करें तो वह भी आपका आयरलैंड के आयरलैंड के संविधान से ग्रहण किया गया है। प्रश्न संख्या अड़सठ कह रहा है कि शिमला समझौता पर हस्ताक्षर किए गए थे, तो यह किया गया था किसके? भारत और पाकिस्तान के मध्य। अड़सठ का ऑप्शन नंबर सी, और यह हुआ था आपका दो जुलाई, दो जुलाई, दो जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था भारत और पाकिस्तान के मध्य शिमला समझौते पर हस्ताक्षर, जो कि हस्ताक्षर आपका इंदिरा गांधी जो कि भारत की तरफ से थी और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जुल्फिकार अली भुट्टो के द्वारा इस शिमला समझौते पर हस्ताक्षर किया गया था। शिमला समझौते का कई सारे उद्देश्य थे, जैसे कि दोनों देश यानी कि भारत और पाकिस्तान एक दूसरे की राष्ट्रीय एकता, क्षेत्रीय अखंडता और राजनीतिक स्वतंत्रता, इसके अलावा संप्रभु समानता का सम्मान करेंगे। 17 दिसंबर 1971 को दोनों देशों के बीच संघर्ष विराम, युद्ध विराम जिसको कहते हैं, उसको उसको लेकर के रेखा के नियंत्रित रेखा जिसको लाइन ऑफ कंट्रोल कहते हैं, है ना, उसमें परिवर्तित कर दिया गया था। और संचार, डाक, तार, समुद्र और जमीन के माध्यम से दोनों देशों के बीच संपर्क करने हेतु कदम उठाया गया था, यानी उसमें एक दूसरे से सहयोग की भावना रखी गई थी इसी शिमला समझौते के माध्यम से। प्रश्न संख्या 69, 69 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि चीनी साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो यह था आपको माओत्से तुंग। माओत्से तुंग के नेतृत्व में उन्नीस सौ उनचास में चीन में जनवादी गणतंत्र और साम्यवादी शासन की स्थापना हुई थी। प्रश्न संख्या 70, कंबोडिया की राजधानी का नाम क्या है? कंबोडिया की राजधानी का नाम है Phnom Penh. Option number B हमारा यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। अंकोरवाट की अगर मंदिर की बात करें तो यह आपका कंबोडिया में ही पड़ता है, अंकोरवाट की मंदिर। और प्रश्न में कई बार पूछा गया है अंकोरवाट की मंदिर या का मंदिर, यह कई बार पूछा जा चुका है। इसके अलावा ऑप्शन ए में जो आपका दिया हुआ है निकोसिया, निकोसिया जो है वह साइप्रस की राजधानी है, साइप्रस की राजधानी पड़ेगी निकोसिया। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 71, कह रहा है कि खासी भाषा, खासी भाषा जो है वह किसमें सम्मिलित है, किससे जुड़ा हुआ है? तो यह आपका ऑस्ट्रो एशियाटिक उपकुल की जो मोनखमेर शाखा है इससे खासी भाषा का क्या है, रिलेशन है। ठीक है, जनसंख्या की दृष्टि से ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार की सबसे बड़ी भाषा क्या है, संथाली भाषा है। प्रश्न संख्या 72 कह रहा है कि त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था जो कि तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा उस राज्य के लिए प्रस्तावित किया गया जिसकी जनसंख्या निम्न में से कम नहीं थी, नहीं थी कह रहा है, कम थी नहीं कह रहा है, कम नहीं थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 20 लाख। ठीक है, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था जो है वह तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के द्वारा, जैसा कि आपको प्रश्न में भी यहाँ पे दिया हुआ है, उस उन्नीस सौ बयानवे के द्वारा उस राज्य के लिए प्रस्तावित किया गया जिसकी जनसंख्या 20 लाख से कम नहीं थी। अनुच्छेद 243 का यह उपबंधित करता है कि प्रत्येक राज्य में ग्राम स्तर, मध्यवर्ती स्तर अथवा जिला स्तर पर पंचायतों का गठन किया जाएगा जिसकी जनसंख्या 20 लाख से अधिक होगी। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो यह त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश बलवंत राय मेहता समिति के माध्यम से किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 73। 73 नंबर प्रश्न में है कि पंचायती राज व्यवस्था में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों या सीटों, इसके संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। अब देखिए हुआ यूँ था, इसमें पहला स्टेटमेंट दे रखा है या पहला आप कह सकते हैं ऑप्शन, इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 243 डी के सब सेक्शन 3 में किया गया था। प्रश्न को एक बार फिर से समझेंगे और आंसर को भी एक बार फिर से समझेंगे। कह रहा है कि पंचायती राज संस्थाओं में महिला के लिए जो आरक्षित सीट थी, आरक्षित रिजर्वेशन सीट था, उसके संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो देखिए कह रहा है कि इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल 243 के सेक्शन डी के सब सेक्शन 3 में किया गया, तो यह आपका सही है। इसके अलावा अगर हम बात करें दूसरा नंबर में, दूसरा नंबर ऑप्शन में क्या कह रहा है कि यह आरक्षण अनुच्छेद 334, ठीक है, 334 में विनिर्दिष्ट अवधि की समाप्ति पर प्रभावी नहीं रहेगा, ठीक है ना।
तो यह आपका ऑप्शन दो जो है वह गलत है। देखिए अनुच्छेद 334 जो है, आर्टिकल 334, उसके माध्यम से लोकसभा और राज्य विधानसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजाति समुदाय से संबंधित आरक्षण का प्रावधान है। और यहाँ पे क्या कह रहा है कि नहीं रहेगा, तो हमारा ये दो नंबर ऑप्शन गलत हो जाएगा, पहला स्टेटमेंट इसका सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या 74, इस 74 नंबर प्रश्न को पढ़िए, क्या कह रहा है कि बिहार में चल रहे प्रमुख सामाजिक कल्याण योजनाओं में दिए गए राशि में कौन इसमें से सुमेलित है, कौन इसमें से आपका सही है। अब देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि बिहार सरकार की प्रमुख योजना और दूसरी सूची में दिया हुआ है प्राप्त राशि। अब देखिए पहला है कि बिहार शताब्दी कुष्ठ, यह क्या है, एक सरकारी बिहार शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना, यह एक सरकारी प्रमुख योजना है, सारी की सारी सरकारी प्रमुख योजना है। तो इसके अंतर्गत राशि की बात करें तो इसमें 2500 नहीं दिया जाता, 1500 राशि प्रदान की जाती है, तो यह गलत हो गया। इसके बाद है कबीर अंत्येष्टि अनुदान योजना, तो कबीर अंत्येष्टि अनुदान योजना है जिसके अंतर्गत 3500 नहीं तीन हज़ार रुपये प्रदान किए जाते हैं। तो यहाँ से ये आपका गलत हो गया, इसको सही कर लीजिए और एक बार एक डाटा दिमाग में थोड़ा देर के लिए सेव कर लीजिए ताकि जब भी आगे आपके सेट में यह आए तो आप उसे रिकॉल कर सके। ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है कि मुख्यमंत्री परिवार लाभ योजना, इसके अंतर्गत मुख्यमंत्री परिवार लाभ योजना के अंतर्गत पच्चीस हज़ार की राशि नहीं बल्कि बीस हज़ार की राशि उपलब्ध कराई जाती है। इसके अलावा है आपका बिहार शताब्दी एड्स कल्याण योजना, तो यह बिहार शताब्दी एड्स कल्याण योजना के अंतर्गत पंद्रह सौ राशि उपलब्ध कराई जाती है। तो यह ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या है, सही है। प्रश्न संख्या 75 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन के लिए एक नोडल संस्था है, तो यह है आपका नीति आयोग। प्रश्न में कह रहा था कि भारत में सतत सतत विकास लक्ष्य का जो कार्यान्वयन है उसके लिए नोडल संस्था के रूप में कौन कार्यरत है, तो यह आपका NITI Aayog, option number C हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। नीति आयोग का गठन, इसका गठन जो है वह एक जनवरी एक जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया था। नीति आयोग की फुल फॉर्म की अगर बात करें तो आप इसे, मैं लिख नहीं पाऊँगा, थोड़ा सा लंबा है, तो आप क्या करेंगे, इसे नोट करेंगे। नीति आयोग का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India, है ना। योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 को की गई थी। 15 मार्च नीति आयोग अलग है, इसका जो संस्था है साथियों सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन के लिए नोडल संस्था नीति आयोग है। ऐसा नहीं कि आप इसे मिसमैच कर लेंगे। अब आपको योजना आयोग के बारे में बता रहे हैं, तो योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 को की गई थी और प्रथम वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। इक्यावन नाइनटीन फिफ्टी वन में प्रथम वित्त आयोग का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 76। प्रश्न संख्या 91 से फिर एक बार जीके जीएस के प्रश्न की शुरुआत हो रही है। कह रहा है कि किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत समाज के समाजवादी ढांचे की स्थापना का संकल्प लिया गया था? तो यह पंचवर्षीय योजना था द्वितीय पंचवर्षीय योजना। द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो है वह एक अप्रैल, एक अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ के मध्य क्या हुआ था, लागू हुआ था। यही पंचवर्षीय योजना थी उन्नीस सौ छप्पन से लेके उन्नीस सौ इकसठ तक। और यह जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी वह योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित था। पीसी महाल, महालनोबिस मॉडल पर आधारित था। प्रथम पंचवर्षीय योजना की अगर हम बात करें तो प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से लेके उन्नीस सौ छप्पन तक था और यह आपका Harrod, Harrod Domar, Harrod Domar model पर आधारित था। हेराड डोमर मॉडल पर आधारित था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 92। कह रहा है कि भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में संघ सूची में निम्नलिखित में से कौन सा विषय सूचीबद्ध नहीं है। देखिए भारत का जो संविधान का सातवां अनुसूची है उसमें संघ सूची के अंतर्गत इनमें से कौन सा विषय सूचीबद्ध नहीं है। तो यहाँ पे रेलवे है, बीमा है, निगम कर है, जबकि सार्वजनिक स्वास्थ्य है और स्वच्छता इस भारतीय संविधान के सातवीं सूच-, अनुसूची में संघ सूची के अंतर्गत इसको सूचीबद्ध नहीं किया गया है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यह जो है राज्य सूची का विषय है, ठीक है, यह राज्य सूची से संबंधित है, राज्य सूची से संबंधित है यह सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता। प्रश्न संख्या 93 कह रहा है कि ग्राम पंचायत कौन सा कर नहीं लगा सकता है। तो उसके द्वारा जल कर, अगर जल की सुविधा मुहैया करा रही तो जल टैक्स लेगी, स्वच्छता कर लेगा, प्रकाश शुल्क लेगा, प्रकाश शुल्क लेगा, लेकिन कृषि कर नहीं लगा सकता ग्राम पंचायत। यह कृषि कर जो है वह राज्य सरकार के द्वारा लगाया जा सकता है, राज्य सरकार के द्वारा लगाया जा सकता है। ऐसा नहीं कि लगाया ही जाए, अगर वह चाहे तो राज्य सरकार इसे लगा सकती है। प्रश्न संख्या चौरानवे, नाइन्टी फोर नंबर प्रश्न में कह रहा है कि घरेलू शेयरों बाजार में बीएसई यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इसके शेयर सूचकांक का को सेंसेक्स कहा जाता है। तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के सूचकांक को क्या कहा जाता है? अब देखिए ये तो रीजनिंग का प्रश्न आ गया, तो इसे साथियों निफ्टी के नाम से जानते हैं। अगर हम बात करें बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की, जो कि एशिया की पहली स्टेट ए, ए, क्या बोलते हैं state stock national stock exchange है, है ना, बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जो कि भारत की क्या है, एशिया की, एशिया की अगर बात करें वो पहली स्टॉक एक्सचेंज है जिसकी स्थापना बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना की बात करें तो यह आपका इसकी स्थापना 1875 में की गई थी। प्रश्न संख्या 95 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस समिति की संस्तुतियों यानी कि सिफारिश के आधार पर भारत में गरीबी रेखा का आकलन किया गया था? तो यह सिफारिश किया गया था लकड़वाला समिति के द्वारा। वह छठी पंचवर्षीय योजना 1980 से 85 के समय यह लकड़वाला समिति के द्वारा सिफारिश किया गया था और इन्हीं के सिफारिश पर, है ना, इन्हीं के सिफारिश पर गरीबी रेखा का, भारत में गरीबी रेखा का आकलन किया गया था। प्रश्न संख्या 96, 96 की अगर बात करें, यहाँ पे दिया हुआ है कि सी ए सी ओ थ्री है ना plus C A O calcium oxide, calcium hydroxide और कार्बन डाइऑक्साइड। बोल रहा है कि उपरोक्त अभिक्रिया को सामान्य अवस्था पर बंद पात्र में करवाने पर सी ए सी ओ थ्री को डालने पर सी ओ टू की साम्य सांद्रता पर क्या परिवर्तन आएगा। वैसे साथियों यह केमिस्ट्री का है, सॉरी यह एक बहुत ही शानदार प्रश्न है, लेकिन अब आपको इसको डिटेल्स में समझाना पड़ेगा तब जाके आप इसके आंसर तक पढ़ेंगे। फिलहाल इसका क्या हो जाएगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 97, 97 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि किसी उत्तल लेंस में दर्शाए अनुसार आपतित प्रकाश किरण के लिए निम्न आरेखों में से कौन सा सही है। यहाँ पे इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चित्र ए। अभी आखिर कैसे, तो इसे समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे प्रश्न में क्या कह रहा है कि उत्तल लेंस में दर्शाए अनुसार आपतित प्रकाश यानी कि जो आ रही है उस प्रकाश की किरण के लिए निम्न आरेखों में से कौन सा सही है, तो ऑप्शन नंबर ए। अगर दोस्तों यहाँ पे आपतित है, यहाँ से यह प्रकाश आ रही है तो उसके बाद क्या हो जाएगी, इस तरीके से निकल रही है। ऑप्शन नंबर चित्र ए इसको सही तरीके से डिफाइन कर रहा है। प्रश्न संख्या 98, 98 नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि अल्बर्ट आइंस्टीन थे, एक क्या थे, एक प्रसिद्ध जो है वह वैज्ञानिक थे, भौतिकी शास्त्र थे। ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा 1921 में प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
1933 में नाजियों ने आइंस्टीन को जर्मनी से निष्कासित कर दिया था। आइंस्टीन की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इक्कीस में उन्हें प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। प्रश्न संख्या 99 कह रहा है कि गंगा नदी में बीओडी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। तो यहाँ पे कहाँ पे पाई जाती है? तो यह आपका पटना एवं उलुबेरिया के मध्य में बीओडी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। बीओडी कहने का मतलब है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। बीओडी की मात्रा के बढ़ने पर जल प्रदूषित हो जाता है और बीओडी की मात्रा के कम होने पर जल साफ होता है। गंगा नदी में स्वतः शुद्ध होने का सबसे अधिक गुण पाया जाता है। प्रश्न संख्या हंड्रेड, हंड्रेड नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा इसमें से गलत दिया हुआ है। तो पहले हम पढ़ते हैं आखिर कह क्या रहा है। तो ओ रुधिर वर्ग वाले व्यक्ति के रुधिर में के में प्रति ए और प्रति बी प्रतिरक्षी होते हैं। अब देखिए एंटीजन की बात कह रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले ओ जिसका ब्लड ग्रुप होगा उसे यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है, वो सबको रक्त दे सकता है। तो क्या हो जाएगा, सबको दे पाएगा, ले किसी से नहीं सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि ए एंटीजन और बी प्रतिरक्षी पाया जाएगा, एंटी प्रतिरक्षी की अगर बात की जाए तो यह नहीं पाया जाएगा, तो यह आपका क्या है, गलत है। बी नंबर से कह रहा है कि बी रुधिर वर्ग वाला व्यक्ति ए रुधिर वाले व्यक्ति को रुधिर नहीं दे सकता है। ऑप्शन ए की अगर बात करें तो देखिए क्या कह रहा है, सही नहीं है, गलत को आपको ढूंढना है। तो यह तो आपका सही है, वह रुधिर वर्ग जीरो जिसका रहेगा ओ ब्लड ग्रुप, तो वह उसके उस व्यक्ति के शरीर में ए और बी प्रतिरक्षी होगा। क्योंकि वह ए अगर जैसे ही जाएगा, बी जैसे ही ब्लड उसके अंदर जाएगा तो व्यक्ति क्या होगा, डेड हो जाएगा। और बी रुधिर वर्ग वाला व्यक्ति ए रुधिर वाले वाले व्यक्ति को रुधिर नहीं दे सकता है। सही बात कैसे देगा, क्योंकि बी अगर ए को देगा तो उसके अंदर जो है एंटीजन रहेगा, ए का बी का ब्लड ए एक्सेप्ट ही नहीं कर पाएगा। तो यहाँ ऑप्शन बी भी क्या हो जाएगा, सही बात है। सी नंबर ऑप्शन की बात करें, रुधिर वर्ग का निर्धारण व्यक्ति के रुधिर में विद्यमान प्रतिरक्षियों के आधार पर किया जाता है। तो क्या हो जाएगा, यह यह जो है आपका गलत हो जाएगा। एंटीजन जो होता है ना, एंटीबॉडी अलग होता है, यह आपका एंटीबॉडी है, तो एंटीजन के आधार पर, ठीक है, तो आपका सी आपका गलत हो गया। और फिर कह रहा है कि ए बी रुधिर वर्ग वाला व्यक्ति सर्व आदाता होता है, है ना, तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी भी आपका सही हो जाएगा।
प्रश्न संख्या 101 कह रहा है कि प्रकाश छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना है जिन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें कणिका कहा जाता है। प्रकाश छोटे-छोटे कण से मिलकर बनता है जिसे हम कणिका के नाम से जानते हैं। प्रश्न संख्या 102, टॉर्चों, सर्च लाइटों तथा वाहनों की हेडलाइट में बल्ब कहाँ लगा होता है? तो यह जो है बल्ब परावर्तक के फोकस के अत्यधिक निकट रहता है ताकि क्या हो, रोशनी अधिक दूर तक जा सके। प्रश्न संख्या 103 कह रहा है कि ग्लिसरॉल का आई यू पी ए सी नाम क्या है? ग्लिसरॉल का आई यू पी ए सी नाम जो है वह आपका प्रोपेन 1 2 3 ट्राईऑल है। ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 104। 104 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि प्रत्येक A L U arithmetical logic unit कहते हैं, एक समय में कितने बीट डाटा को डिकोड करती है? तो एक मिनट में उसके द्वारा 32 बीट डाटा को डिकोड किया जाता है। प्रश्न संख्या 105, 105 कह रहा है कि ऑस्ट्रेलियाई वैज्ञानिक क्रिश्चियन डॉपलर के द्वारा डॉपलर प्रभाव की खोज किस वर्ष में की गई थी, जो एक पर्यवेक्षक के संदर्भ में एक गतिमान स्रोत द्वारा उत्पन्न किसी भी प्रकार की ध्वनि या प्रकाश तरंग की आवृत्ति में परिवर्तन का वर्णन करता है। प्रश्न को एक बार फिर से पढ़ेंगे। कह रहा है कि ऑस्ट्रेलिया का जो वैज्ञानिक थे क्रिश्चियन डॉपलर, उनके द्वारा डॉपलर प्रभाव की खोज किस वर्ष में की गई थी, जिसके द्वारा एक पर्यवेक्षक के संदर्भ में एक गतिमान स्रोत के द्वारा उत्पन्न किसी भी प्रकार की ध्वनि या प्रकाश तरंग की आवृत्ति में परिवर्तन का वर्णन करता है। तो यह खोज की गई थी 1842 में। जैसे कि अगर ट्रेन उधर से आ रही है तो वो गति में रहती है और उसके द्वारा ध्वनि उत्पन्न की जाती है, यानी कि हॉर्न आता है, उसे डॉपलर प्रभाव के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगी। होता क्या है कि ध्वनि स्रोत जो होता है उसकी आवृत्ति में होने वाला आभासी परिवर्तन की घटना को डॉपलर प्रभाव के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या 106, यहाँ पे रीजनिंग का प्रश्न है। प्रश्न संख्या 121 कह रहा है कि डीएनए संश्लेषण तथा हिस्टोन कोशा चक्र की किस प्रावस्था में बनते हैं? तो यह किस प्रावस्था में? सी स्टेज में, ठीक है। डीएनए संश्लेषण तथा हिस्टोन कोशा चक्र जो है वह एस स्टेज की प्रावस्था है। और मातृ कोशिका की अगर बात करें, ठीक है ना, एस स्टेज में बनते हैं। और मातृ कोशिका से पुत्री कोशिका के निर्माण की क्रिया को कोशिका विभाजन सेल डिवीजन कहा जाता है। प्रश्न संख्या 122, 122 नंबर प्रश्न कह रहा है कि सही कथन की पहचान कीजिए, कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही है। तो पढ़ते हैं पहले स्टेटमेंट को।
विशिष्ट प्रतिरोध सभी सूचकालकों सुचालकों के लिए क्या है, समान है, तो यह आपका गलत है, ठीक है। तार का प्रतिरोध तार की लंबाई और घनत्व पर निर्भर करता है, बी नंबर भी आपका गलत है, प्रतिरोध ही है, तार की लंबाई और घनत्व पर निर्भर नहीं करता है। और तार का प्रतिरोध तार की लंबाई और अनुप्रस्थ काट पर निर्भर करता है, तो यह आपका सही है। ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रतिरोध का जो मान है वह चालक के तापमान के रिवर्स प्रोपोर्शनल होता है, जिसे हम व्युत्क्रमानुपाती कहते हैं। प्रतिरोध चालक की लंबाई के समानुपाती होता है। प्रश्न संख्या 123 कह रहा है कि निम्नलिखित गैसों को उनके सूत्रों का मिलान करना है। अब जैसे क्या है, मीथेन है, तो मीथेन को सी एच फोर के नाम से जानते हैं, तो हाँ यहाँ आपका कौन सा मिल जाएगा, यहाँ अगर देखेंगे तो ए का वन सही है। फिर एथेन की अगर बात करेंगे तो एथेन का क्या हो जाएगा, C two H six, C two H six यानी बी का चार, ठीक है। तो ए का वन, ए का यहाँ फोर है, कट जाएगा, ए का वन सही है, ए का थ्री यह भी कट जाएगा, ए का वन बी का फोर, ऑप्शन नंबर डी में है, डी आपका सही हो जाएगा। लेकिन हमें और भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने हैं। प्रोपेन की अगर बात करें तो प्रोपेन का सूत्र है सी थ्री एच एट, और ब्यूटेन की अगर बात की जाए तो ब्यूटेन का सूत्र है सी फोर एच टेन। प्रश्न संख्या 124 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से बच्चों में सूखा रोग होता है, ठीक है ना। तो सूखा रोग जो है वह विटामिन डी की कमी से होता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स होता है, जिसे सूखा रोग कहते हैं। इसमें हड्डियाँ जो होती है बहुत ही कमज़ोर हो जाती है। प्रश्न संख्या 125, निम्न निम्न में से कौन सा धातु हाइड्रोक्साइड सबसे कम क्षारीय होता है? सबसे कम जो है आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, जिसे M G O H two के नाम से जानते हैं, वह सबसे कम क्षारीय होता है। प्रश्न संख्या 126, निम्नलिखित में से तत्वों का कौन सा समूह धात्विक गुणों के बढ़ते हुए क्रम में लिखा हुआ है? बढ़ते हुए क्रम में आपका आ जाएगा पहला option number A barium, magnesium और कैल्शियम। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह सभी जो है आवर्त सारणी के समान समूह से संबंधित है, जो समूह है आपका समूह नंबर दो, आवर्त सारणी के समूह दो से इसका संबंध है। प्रश्न संख्या 127 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन इसमें से गलत है, कौन सा स्टेटमेंट आपका गलत है। अब देखिए, कैश, कैश का आकार आमतौर पर छोटा होता है, ज़रूरी नहीं है। कैश मेमोरी उन प्रोग्राम को रखती है जिन्हें कम समय में चलाया जा सकता है। कैश मेमोरी मुख्य मेमोरी से तेज होती है, तो यह तो आपका वैसे ही अगर बात करें, देखिए अगर इसे आप समझेंगे, कैश मेमोरी की अगर बात करेंगे तो यह मुख्य मेमोरी से तेज तो होता ही है, तो यह आपका सही है, ये सारे के सारे सही है, है ना। और कैश मेमोरी डाटा को अस्थायी रूप से उपयोग करने के लिए संग्रह करता है, तो अस्थायी नहीं, अस्थायी, अस्थायी यानी कि टेम्पोरली। तो ऑप्शन नंबर डी क्या है, गलत है, है ना। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 128, 128 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि पहला मानव निर्मित संश्लेषित रेशा कौन सा है? तो यह क्या हो जाएगा, नायलॉन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 129, मुक्त पतन उदाहरण है। मुक्त पतन किसका उदाहरण है? एक समान त्वरण वाली गति का, स्पीड का, है ना। एक तमा, एक सम, एक समान, एक जैसा वेल, त्वरण को एक्सेलरेशन के नाम से जानते हैं, है ना। तो एक समान एक्सेलरेशन वाले वेलोसिटी, वेग, है ना, गति को जाना जाता है मुक्त पतन के नाम से। प्रश्न संख्या 130 कह रहा है कि प्रोटोजोआ किस रोग के रोगकारक होते हैं? प्रोटोजोआ के द्वारा जो है वह मलेरिया होता है। मलेरिया रोग में लाल रुधिराणु जिसे रेड ब्लड सेल कहते हैं, आरबीसी, वह नष्ट हो जाते हैं और रक्त में कमी आ जाती है। प्रश्न संख्या 131, निम्न में से किस प्रशीतक का उपयोग आजकल नहीं होता है? किसका यूज नहीं किया जाता? तो अमोनिया का, सल्फर डाइऑक्साइड और फ्रियॉन, इसका यूज़ किया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड का प्रशीतक के रूप में रेफ्रिजरेटर में यूज नहीं किया जाता प्रशीतक, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर होगा। प्रश्न संख्या 132, किन भूकंपीय तरंगों में अनुप्रस्थ विस्थापन शामिल होता है? तो यह किसमें शामिल होता है? इस तरंग में। इस तरंगे भूकंपीय तरंगों में अनुप्रस्थ विस्थापन शामिल होता है। जिस स्थान पर सबसे पहले भूकंपीय तरंगों का अनुभव किया जाता है उसे हम भूकंप केंद्र के नाम से जानते हैं। प्रश्न संख्या 133, रक्त में डैश नामक एक तरल मैट्रिक्स होता है जिसमें लाल रक्त कणिकाएं यानी कि आरबीसी रेड ब्लड सेल्स तथा श्वेत रक्त कणिकाएं व्हाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स तैरते रहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो साथियों उसे प्लाज्मा कहते हैं। 133 का ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्लाज्मा जो है संपूर्ण ब्लड का टोटल, अगर ब्लड की बात करें, टोटल ब्लड का प्लाज्मा 55 से लेके 60% तक होता है। और प्लाज्मा में अगर बात की जाए, प्लाज्मा में, प्लाज्मा में 90 से लेके 92% वाटर रहता है, 90 से 92% वाटर रहता है। प्रश्न संख्या एक सौ चौंतीस, वन थर्टी फोर, 134 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि इंद्रधनुष एक प्राकृतिक परिघटना है जो डैश को दर्शाती है। तो यह क्या है? प्रकाश के वर्ण विक्षेपण। वर्ण का मतलब क्या होता है? Colour, C O L O U R, colour. वर्ण कलर का विक्षेपण डिवाइड होना, है ना, उसी को इंद्रधनुष के द्वारा जो इंद्रधनुष की जो घटना होती है उसी के उसी में यह जो है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण देखने को मिलता है। प्रश्न संख्या 135, 135 नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि शरीर की भंगिका और संतुलन का नियंत्रण होता है, कहाँ पे होता है? अनुमस्तिष्क से जो है शरीर की भंगिका और संतुलन का कंट्रोल होता है। ठीक है, अनुमस्तिष्क जो है प्रमस्तिष्क के नीचे स्थित होता है और यह जो है ऐच्छिक क्रियाओं पर नियंत्रण रखता है। प्रश्न संख्या 136 जो कि आपका रीजनिंग का प्रश्न है और यहाँ से आपके सारे के सारे रीजनिंग के प्रश्न हो जाएंगे। अब यहाँ पे सेट टू आपका जो है सेट टू जी के जी एस का पार्ट यहाँ पे आपका कंप्लीट हुआ। मिलेंगे साथियों अगले वीडियो में जिसमें आरबीडी के सेट नंबर दस को कंप्लीट किया जाएगा। चूँकि नौ तक तो आप कंप्लीट कर चुके हैं, सेट नंबर दस को कंप्लीट किया जाएगा जिसमें रीजनिंग किया जाएगा। इसके आरबीजी के आरबीडी का टोटल सेट जो है जीके जीएस का कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे सेट नंबर दस के आरबीडी के सेट नंबर दस के रीजनिंग को कंप्लीट करेंगे और यह आपका सेट नंबर टू जो है platform का VOL2 का कंप्लीट हो चुका है। आप सभी लोग इस वीडियो को अपने जितने भी फ्रेंड सर्किल है वहाँ पे शेयर करेंगे ताकि जो भी bihar ssc के अभ्यर्थी हैं उन्हें क्या हो, मदद मिल सके। आप तमाम लोगों का इस चैनल के साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।